हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल Cooking Mukhiya पर। आज हम बनाएँगे सुपर सॉफ्ट और स्पॉन्जी ढोकला, बिल्कुल अलग तरह से। इसका टेस्ट ऑसम है। ये हम बिना बेसन के बनाएँगे, तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। यहाँ पे हमने एक कटोरी चावल और आधा कटोरी चना दाल लिया है। चावल आप कोई भी ले सकते हो। अब इसे हम अच्छे से दो तीन बार धो लेंगे अच्छे से। तो देखिए इस तरह से हमने दो बार इसको धो लिया है और इसे हम ओवरनाइट सोक करके रख देंगे। आप जितनी देर इसे भिगोएँगे ढोकला उतना ही सॉफ्ट बनेगा। दूसरा दिन आपको हम दिखा रहे हैं, देखिए इस तरह से ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है, दाल भी और चावल भी। अब हम इसे पीस लेंगे। तो इसमें हमें पानी ज़्यादा नहीं डालना है, ज़रूरत पड़े तभी एक या दो चम्मच पानी डालें। जिसमें हमने दाल चावल का जो भिगोया था ना, उसी पानी को डालकर हमने इसमें हमने दो हरी मिर्च डाल दी है तोड़ के, ग्राइंडर जार में डालकर। अब इसे हम पीस लेंगे। अब इसे अच्छे से एक दो मिनट फेंट लेंगे। देखिए इस तरह का बैटर है हमारा। अभी इसे हम कम से कम आधा घंटा इसको इसी सरफेस पर छोड़ देंगे। अगर आपके पास ज़्यादा समय है तो आप एक से दो घंटे रेस्ट करने के लिए रख सकते हो। यहाँ पे हमने दो चम्मच दही डाल दिया, इसे अच्छे से हम इसे फेंट लेंगे। यहाँ पे हमें दूसरी रेसिपी भी बनानी है, इसलिए हम थोड़ा सा बैटर निकाल रहे हैं। अब इसमें हम दो पिंच हल्दी डाल देंगे, हल्दी ज़्यादा ना डालें। और इसमें हमने नमक डाला है और एक चम्मच हम यहाँ पे चीनी डाल देंगे। एक चम्मच हमने यहाँ पे ऑयल डाला, जिससे ढोकला हमारा मॉइस्ट बनेगा। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमारा बैटर है, इसे अच्छे से हमने मिक्स कर लिया। आप इसे किसी में भी बना सकते हो। यहाँ पे हमने इनो लिया है एक पाउच, इसे हमने डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे हमें थोड़ा सा जल्दी करना होता है, इसे हमने बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है। एक साइड हमने कढ़ाई में पहले से ही पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। आप इसमें कोई कटोरी या फिर आपके पास स्टैंड हो तो वो रख दें। और इसे हमने ढक दिया है कम से कम 20 मिनट तक। 20 मिनट बाद हमने देखा है, इसमें चाकू को इंसर्ट किया है तो देखिए बिल्कुल साफ निकला है। अब इसे हम निकाल लेंगे। यहाँ पे हमने तड़का पैन लिया है, इसमें हमने एक चम्मच ऑयल डाल दिया है और यहाँ पे हमने राई डाल दी है एक टीस्पून और यहाँ पे हरी मिर्च काट के डाल दी है और ये करी लीव्स डाल दी है। अब इसे चटकने देंगे अच्छे से। अब इसमें हमने पानी डाल दिया है एक कप, दो चम्मच हमने यहाँ पे चीनी डाली है। इसमें एक उबाल आने का इंतज़ार करेंगे और इसमें हमने नींबू का रस भी डाला है आधा चम्मच। तो देखिए ये हमारा ढोकला ठंडा हो गया है। ये देखिए कितना सॉफ्ट हमारा ढोकला बन के तैयार हो गया है। किनारे से इस तरह से चाकू से कर लेंगे जिससे ढोकला हमारा आसानी से निकल आए।
तो देखिए ढोकला कितना शानदार लग रहा है, सॉफ्ट बना है हमारा ढोकला। ट्रेडिशनल रेसिपी में थोड़ा सा समय लगता है पर टेस्ट औसम आता है। तो देखिए ढोकला हमारा ठंडा हो गया है, अब इसे हम काट लेंगे। आपको काटने से ही लग रहा होगा कितना सॉफ्ट बना है। दाल चावल का आप ढोकला एक बार बना लेंगे तो बेसन का ढोकला बनाना भूल जाएंगे, इतना टेस्टी बनता है ये। तो देखिए इस तरह से हमने काट लिया है, एक पीस आपको दिखा रहे हैं। देखने में लग रहा है कितना सॉफ्ट और जालीदार बना है ढोकला। इस पर हम तड़के को डाल देंगे। तड़का थोड़ा सा गर्म होना चाहिए। तो देखिए तड़का डालने से ये ढोकला और भी फूल गया है। तो हमने इसे प्लेट में सर्व कर लिया है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, take care, bye.